Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम है दोस्तों रत्नेश भट्ट और दोस्तों आज की इस क्लास में हम देखने वाले हैं कि इस CorelDRAW सॉफ्टवेयर के अंदर किसी शेप की आउटलाइन या किसी शेप के इनसाइड में हम कलर किस तरह से फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वाली क्लास में बताया था कि हम जब इस सॉफ्टवेयर का यूज़ करेंगे तो हमें दो तरह के कलर मोड ध्यान में रखने हैं, एक RGB और दूसरा C M Y K। R G B colour mode रहेगा हमारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए और जो हमारा C M Y K colour mode रहेगा वो रहेगा दोस्तों हमारा प्रिंट मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए। अब दोस्तों सी एम वाई के फॉर्मेट जो होता है वो होता है cyan magenta yellow black colour मिलकर के। अब जब भी हम किसी जॉब के अंदर बात करते हैं कि हमें फोर कलर जॉब बनानी है, फोर कलर जॉब प्रिंट करनी है, तो उसका मतलब ही सी एम वाई के होता है, यानी कि सियान मजेंटा येलो ब्लैक। और सियान मजेंटा येलो ब्लैक की परसेंटेज को जब कम या ज़्यादा करते हैं हम तो हमें कई टाइप के कलर मिलते हैं। तो ये कलर हमें इसके अंदर कैसे बनाने हैं और सी एम वाई के फॉर्मेट का यूज़ किस तरीके से होता है, मैं आज की क्लास में आपको वही बताऊंगा। और दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना कि मैं आपको सिर्फ सी एम वाई के कलर फॉर्मेट का यूज़ कैसे करना है मैं वो बताऊंगा, क्योंकि सिर्फ कलर मोड का फ़र्क है। जो जो ट्रिक या टेक्निक मैं आपको बताऊंगा सी एम वाई के कलर मोड में यूज़ करने के लिए, वो सेम आपका RGB कलर फॉर्मेट के अंदर भी यूज़ होंगी। तो मैं आपको अलग से RGB का नहीं बताऊंगा, सिर्फ सी एम वाई के में बता रहा हूँ आपको मैं। और अभी जितना जानना जरूरी आपको उतना ही बताऊंगा, क्योंकि ये क्लासेस शायद दो या तीन क्लासेस में जाके ख़त्म होंगी। तो मैं ज़्यादा एक ही क्लास बहुत लंबी क्लास हो जाएगी, देखते देखते यार बोरियत आ जाती है। तो मेरी कोशिश ये है कि थोड़ा सा को टुकड़ों में लाऊं, लेकिन अच्छे से आपको मैं समझा सकूं। तो आज की क्लास में सिर्फ कलर फिल कैसे करना है शेप के अंदर, उसकी आउटलाइन में कलर फिल कैसे करना है, किस तरीके से करना है, आपको आज की क्लास में थोड़ा सा बस मैं वो ही बताऊंगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से मैं फाइल पे क्लिक कर रहा हूँ, एक न्यू पेज क्रिएट कर रहा हूँ। तो देखिए छोटी सी एक विंडो खुली यहाँ पे, क्रिएट अ न्यू डॉक्यूमेंट। इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे प्राइमरी कलर मोड मेरा सी एम वाई के है। अगर मुझे प्रिंटिंग के लिए काम करना है तो, अगर मुझे सोशल मीडिया के लिए वर्क करना है तो मैं यहाँ से कलर मोड अपना पहले ही चेंज कर लूँगा। इसको चेंज करने से यहाँ पर होगा ये कि जो भी कलर प्रॉपर्टीज़ आएंगी फिर उसके अंदर, इस पेज के अंदर सारी की सारी फिर RGB कलर मोड में ही चलेंगी। फिलहाल मैं इसे सी एम वाई के कर रहा हूँ और यहाँ से इसे कर रहा हूँ ओके। तो देखिए मेरे एक न्यू पेज यहाँ पे जनरेट हो गया है। अब दोस्तों मेरे राइट हैंड साइड पे देखिए ये जो पैनल है, इस पैनल को हम कहते हैं कलर पैलेट। इस कलर पैलेट पे अगर अपने माउस का व्हील स्क्रॉल अप या स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो ये देखिए इसमें प्री डिफाइंड कुछ कलर मेरे को ऑलरेडी यहाँ पे बना के सिस्टम ने दिए हुए हैं। मैं यहाँ से कलर कुछ चूज अपने कर सकता हूँ। और अगर छोटा सा ऊपर आप यहाँ पे देखेंगे एक क्रॉस का साइन है, ये क्रॉस का साइन इसलिए है कि अगर मुझे किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर कलर नहीं चाहिए या उसका आउटलाइन का कलर नहीं चाहिए तो यहाँ से इस पर क्लिक करके मैं उसके कलर वहाँ से हटा सकता हूँ।
तो यहाँ से मैं कि स्क्वायर शेप ले रहा हूँ और इसकी थिकनेस थोड़ी सी मैं अभी पॉइंट सॉरी टू पॉइंट बढ़ा रहा हूँ। अब दोस्तों ध्यान रखिएगा, इसमें दो तरह के कलर फिल होते हैं, एक होता है Uniform फिल और दूसरा होता है Outline fill. Uniform fill से मतलब ये है कि इस बॉक्स के अंदर, यानी किसी भी शेप के अंदर, शेप कोई सी भी हो, किसी भी टाइप की शेप हो, उसके अंदर जो कलर फिल होगा उसे हम कहेंगे Uniform फिल, और आउटलाइन का कलर फिल को हम Outline fill ही बोलेंगे। तो ये देखिए, अगर मुझे इसके अंदर कलर फिल करना है तो दोस्तों मैं अपना माउस इस किसी भी कलर के ऊपर ले जा करके अपने माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करूंगा तो उस पर वो कलर फिल हो जाएगा। और अगर मैं राइट बटन क्लिक करूंगा किसी भी कलर के ऊपर ले जा करके तो उसकी आउटलाइन का कलर होगा, यानी कि लेफ्ट बटन प्रेस करने से कलर Uniform फिल में होगा, और अगर मैं राइट बटन प्रेस करूंगा माउस का तो उसके आउटलाइन में कलर फिल होगा। और दोनों ही कंडीशन में हमारा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट होना चाहिए, ये कंपलसरी है, नहीं तो कलर फिल नहीं होगा किसी भी ऑब्जेक्ट पे। और अगर इस कंडीशन में आपने मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट सेलेक्ट नहीं किया हुआ है और मैं सीधा यहाँ पे किसी भी कलर के ऊपर जाके क्लिक करता हूँ तो ये देखिए एक छोटी सी विंडो मेरे सामने ओपन हो जाएगी जिसमें लिखा होगा चेंज डॉक्यूमेंट डिफ़ॉल्ट। इससे मतलब दोस्तों ये है कि मान लीजिए मैंने रेड कलर पे क्लिक करा था और मेरा ऑब्जेक्ट कोई सिलेक्ट नहीं था, तो यहाँ पे ग्राफिक पे टिक हो रखा है बाय डिफ़ॉल्ट। इससे होगा ये कि अगर मैं इसको ओके कर दूंगा तो अब मैं जो भी शेप ड्रॉ करूँगा कोई सी भी, बाय डिफ़ॉल्ट उसके अंदर वो कलर पहले से ही फिल होकर आएगा। मैंने येलो पे क्लिक करके सेलेक्ट किया था तो देखिए बाय डिफ़ॉल्ट सब शेप्स के अंदर येलो ऑलरेडी फिल होकर आ रहा है पहले से ही। तो ये थोड़ा सा गलत तरीका होता है, इसलिए अगर आपके साथ कभी कभी ये गड़बड़ हो जाए तो आपने सिर्फ और सिर्फ वापस इस पे यहाँ पर जाना है, क्रॉस पे क्लिक करना है बिना कोई ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किए हुए, और ग्राफिक सेलेक्ट होगा पर ओके कर दीजिएगा तो ये वापस से फिर से वैसा ही हो जाएगा। तो ये तो दोस्ती दोस्तों थी एक चीज़। अब दूसरा, जैसे कि मैंने आपको बताया क्रॉस का मतलब ही यहाँ पर यह है, सेम चीज़, माउस का अगर लेफ्ट बटन प्रेस करेंगे तो Uniform फिल इसका हट जाएगा, और अगर राइट बटन क्लिक करेंगे तो इसका Outline कलर हट जाएगा, यानी कि यहाँ से कलर हटा सकते हैं। फिलहाल मैं कलर यहाँ पे वापस से डाल रहा हूँ। तो ये तो हो गया कलर फिल करने का तरीका इस पैलेट के थ्रू। अब इस पैलेट में दोस्तों एक चीज़ और होती है, मान लीजिए मैंने रेड कलर सेलेक्ट किया, क्लिक करा, ये फिल हो गया। अब मुझे रेड के ही आसपास की कोई शेड चाहिए तो मैं इस रेड के ऊपर माउस ले आकर के अपना माउस प्रेस करके रखूँगा तो ये देखिए काफ़ी सारी शेड्स मुझे रेड के रिगार्डिंग यहाँ पे मिल गए हैं। तो मैं कोई सा भी कलर पे क्लिक करके मुझसे मुझे वही कलर यहाँ पर मिल गया है। सेम आउटलाइन पे भी करना है तो आपने वही तरीका अपनाना है, लेकिन आउटलाइन के कंडीशन में आपको दोस्तों यहाँ पर राइट बटन क्लिक करके रखने से काम नहीं चलेगा, आपको कलर क्लिक करने के लिए लेफ्ट बटन ही प्रेस करना पड़ेगा, उसके बाद आप राइट बटन यहाँ पे माउस का क्लिक कर सकते हैं, तो वो कलर चेंज यहाँ पर हो जाएगा। ये देखिए जैसे कि हो गया।
अब इसके अलावा दोस्तों कलर फिल करने का एक तरीका ये देखिए, स्टेटस बार में यहाँ पर, यहाँ पे हमें दिख रहा है Uniform फिल, ये कलर रखा है यहाँ पे, और आउटलाइन पे कौन सा कलर है उसकी डिटेल यहाँ पे स्टेटस बार में हमें उसका स्टेटस पता लग रहा है। तो दोस्तों अगर मुझे इस पर मैं डबल क्लिक करूँ या फिर अपने कीबोर्ड से शिफ्ट एफ इलेवन प्रेस करूँगा तो मेरा Uniform का विंडो ओपन हो जाएगा। ये देखिए मैंने डबल क्लिक करा तो ये विंडो मेरे सामने ओपन हो गई है। सेम इसी तरीके से अगर मैं शिफ्ट एफ ट्वेल्व प्रेस करता हूँ, सॉरी शिफ्ट एफ इलेवन प्रेस करता हूँ तो भी ये विंडो ओपन हो जाएगी। यही सेम चीज़ आउटलाइन के लिए है। अगर आउटलाइन में डबल क्लिक करता हूँ तो ये आउटलाइन के रिगार्डिंग यहाँ पे ऑप्शन खुल गया और यहाँ पे मोर में जाके मैं अपनी पसंद के कलर यहाँ से डाल सकता हूँ, चूज़ कर सकता हूँ। सेम चीज़ अगर मैं शिफ्ट एफ ट्वेल्व प्रेस करता हूँ तो भी वही विंडो खुलेगी, लेकिन ये आउटलाइन कलर के रिगार्डिंग ही ओपन होगी। तो शिफ्ट एलेवन या फिर डबल क्लिक से आप Uniform फिल की प्रॉपर्टीज़ खोल सकते हैं और शिफ्ट एफ ट्वेल्व या फिर आउटलाइन में डबल क्लिक करने से आप आउटलाइन की प्रॉपर्टीज़ ओपन कर सकते हैं। तो अब हम आते हैं फिलहाल Uniform फिल के अंदर। अच्छा, इससे पहले एक चीज़ और देखिए, अगर मुझे कलर पैलेट यहाँ पर सी एम वाई की जगह RGB चाहिए तो मैं विंडो में जाऊँगा और यहाँ से कलर पैलेट को मैं, मैं अपना RGB palette select करूँगा और जैसे सेलेक्ट करूँगा ये देखिए एक यहाँ पे सी एम वाई की कलर पैलेट के साथ साथ RGB की कलर पैलेट भी आ गई है। तो यहाँ से भी हम अपनी पैलेट के कलर चुन सकते हैं RGB कलर। फिलहाल मैं इसको यहाँ से हटा रहा हूँ। ये आपके कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग है कि आपको कब कौन से कलर पैलेट पे काम करना है। तो वापस से हम सी एम वाई के कलर पैलेट पे ही आ गए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैं प्रेस करता हूँ शिफ्ट एफ इलेवन या फिर डबल क्लिक भी आप कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया। तो ये देखिए यहाँ पर अब ये जो कलर है इसको अंदर जो कलर फिल है ये Uniform कलर है। अब यहाँ से हम Uniform कलर अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। ये छोटा सा अगर आप ये देखेंगे पोर्शन यहाँ पे, तो ये एक्चुअली दोस्तों ये कलर व्यूवर है हमारा, हम यहाँ पे कलर व्यू कर रहे हैं। ये कलर के शेड्स हैं ऊपर से लेकर नीचे तक, और यहाँ पे उस कलर के शेड के अकॉर्डिंग उस कलर शेड्स के अंदर भी कितने सारे शेड्स आ सकते हैं वो सारे यहाँ पे आपको विजिबल हो रहे हैं। मुझे येलो पे चाहिए या ब्लू पे चाहिए तो ब्लू के पास जाएगा तो ब्लू के रिगार्डिंग सारे शेड्स यहाँ पे मुझे मिल गए हैं। तो दोस्तों ये तो हो गए कुछ यहाँ से कलर अपनी पसंद के हम चूज़ कर सकते हैं। अब मुझे कुछ कलर अपने अकॉर्डिंग बनाने, नए क्रिएट करने हैं जो मुझे यहाँ पे से मिल नहीं पा रहे, मुझे लगता नहीं कि यहाँ मुझे मिलेंगे कलर। तो उस कंडीशन में क्या करूँ, उस कंडीशन में मेरे पास दोस्तों यहाँ पर ये देखिए ये एक पोर्शन यहाँ पे दिया हुआ है अपनी परसेंटेज यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग प्लेस करने के लिए। सियान, मेजेंटा, येलो, ब्लैक, यानी कि जैसे मैंने आपको अपनी पुरानी क्लास में बताया था कि फोर कलर जिसे हम कहते हैं फोर कलर जॉब, यानी कि सी एम वाई के जॉब से मतलब होता है हमारा वहाँ पे। और जब भी हम सियान, मेजेंटा, येलो, ब्लैक की परसेंटेज को ऊपर नीचे मिलाते हैं, कम ज़्यादा करके करते हैं, तो हमें एक नया कलर मिलता है। जैसे कि अगर हमें रेड चाहिए इस बॉक्स के अंदर, तो रेड के लिए हमारे को सियान हमारा जीरो होना चाहिए, मेजेंटा हमारा हंड्रेड और येलो भी हमारा हंड्रेड होगा और ब्लैक ज़ीरो, तो हमें देखिए हमारा रेड कलर मिल गया। इसी तरह से अगर मुझे अपनी कोई चाहिए ग्रीन कलर, तो हंड्रेड सियान, मेजेंटा ज़ीरो और येलो पे हंड्रेड करूँगा तो मुझे अब मेरा ग्रीन कलर मिल जाता है यहाँ पे। तो ये परसेंटेज कुछ तो बाय डिफ़ॉल्ट हमें पता होती है और कुछ परसेंटेज हम नेट से निकाल सकते हैं या क्लाइंट हमें बताता है उसकी जॉब के रिगार्डिंग, या फिर हम खुद की भी कुछ कलर अपने बना सकते हैं। और उसके बाद आप इसे यहाँ से ओके कर दीजिए तो कलर्स में फिल हो जाता है आपके ऑब्जेक्ट में। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये है मॉडल, ये है सी एम वाई के, यानी कि कलर मोड जो हमारा इस टाइम पे चल रहा है वो सी एम वाई के चल रहा है। और colour viewer H S B hue based default, hue based default से मतलब यहाँ पर है कि कलर बेस्ड चल रहा है इस टाइम पे। यहाँ पे एच एस बी में एच का मतलब होता है ह्यू, एस का मतलब होता है हमारा सैचुरेशन और बी से हमारा मतलब होता है हमारा यहाँ पे ब्राइटनेस। तो ये क्योंकि ह्यू बेस्ड है तो यहाँ पे ये भी जो भी ह्यू का मतलब ही कलर होता है, तो यहाँ पे ये कलर आ रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे इसको H S B brightness base करूँगा तो ये देखिए अब ये ब्राइटनेस के रिगार्डिंग आ रहा है, ये प्रॉपर्टी बार यहाँ पर चेंज हो गया है। कलर ये सिलेक्ट है, इसका ह्यू ये है और इस ह्यू में इसकी सैचुरेशन, सॉरी ये ब्राइटनेस के रिगार्डिंग, तो ब्राइटनेस इतनी बढ़ सकती है और इसकी ब्राइटनेस कम करेंगे तो ब्राइटनेस इतनी कम हो गई। ये ब्राइटनेस बेस्ड चल रहा है क्योंकि, तो ये काफ़ी सारे हैं, लेकिन हमारे को सिर्फ ह्यू बेस्ड डिफ़ॉल्ट पे ही स्टिक रहना है। और सी एम आई के मोड यहाँ से भी चेंज करना, अगर आपको RGB में तो RGB यहाँ से चेंज हो जाएगा, पर क्योंकि अभी सी एम आई के चल रहा है, सी एम आई के मैं आपको सारा सी एम आई के में समझा रहा हूँ। आप same apply conditions R G B के अंदर भी कर सकते हैं। अगर सेम प्रॉपर्टी जो कंडीशन सी एम आई के में चलेगी वही कंडीशन आपकी RGB में भी अप्लाई होगी। तो यहाँ से हम कोई सा भी देख, आप समझ गए होंगे इसको, कलर परसेंटेज अपने अकॉर्डिंग डालें तो चेंज हो सकती है। अच्छा, इसके अंदर एक छोटी सी चीज़ और आती है जो कि इस CorelDRAW एक्स सेवन का ड्रॉबैक है कि जब मैं यहाँ पे कोई भी कलर मान लीजिए प्लेस कर रहा हूँ, डाल रहा हूँ ट्वेंटी सिक्स और ये मेरा है सेवेंटी एट, तो जब ब्लैक में टैब प्रेस करने के बाद मैं ब्लैक को फिफ्टीन करा मान लीजिए मैंने, और उसके बाद मेरे को टैब प्रेस करता हूँ तो ये मेरा बाय डिफ़ॉल्ट टैब यहाँ ओके पे आना चाहिए, जो कि इससे पिछले के वर्जन में होता है और शायद CorelDRAW एक्स सेवन के आगे के वर्जन में भी हो जाता है, लेकिन इसमें ये नहीं होता है। तो कई बार क्या होता है कि हम यहीं पे फिफ्टीन जैसे अपनी वैल्यू एंटर करी और एंटर प्रेस करा तो ये कभी भी कलर यहाँ पर एंटर प्रेस करने पे चेंज नहीं हो रहा। आप देख रहे हैं ना, कलर चेंज नहीं हो रहा, ये बाकी की सारी वैल्यू चेंज हो गई लेकिन इसका कलर चेंज वैल्यू चेंज नहीं हुई। तो इस कंडीशन में हमें यहाँ पे करना ही होता है कि जब मैं इसकी वैल्यू यहाँ पे इनपुट करूँगा तो मैं या तो अपने कीबोर्ड का शिफ्ट टैब प्रेस करूँगा तो एक स्टेप पीछे चला गए तो इसकी वैल्यू ये देखिए चेंज हो गई है। या फिर 15 यहाँ पे लिखने के बाद मैं यहाँ पे ओके प्रेस करूँगा तो इसकी वैल्यू चेंज होगी। तो थोड़ा सा इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। वापस से आते हैं इस पर, यहाँ पे ये सी एम वाई के मोड है, यहाँ पर भी ये mode C M Y K same हमें शो हो रहा है। RGB जैसे यहाँ चेंज करेंगे तो यहाँ पर भी RGB हो गया है। RGB में रेड ग्रीन ब्लू यहाँ से कलर परसेंटेज हम चेंज कर सकते हैं। देखिए कलर परसेंटेज इसकी चेंज हो रही है कि कौन सा कलर कितनी कितनी परसेंट को मिलके बना है। यानी कि अगर ये कलर चूज़ करता हूँ जो यहाँ चेंज हो रहा है, इसमें रेड इतना था, ग्रीन इतना मिलाया गया और ब्लू इतना मिला हुआ है, तब जाके हमारा ये कलर बना। सेम चीज़ ये सी एम वाई के अंदर भी है कि भाई मुझे अगर एक ये कलर चाहिए था थोड़ा सा इस टाइप का, तो ये देखिए इसके अंदर इस वाले कलर में सियान इतना परसेंट मिला हुआ है, मेजेंटा इतना परसेंट, येलो इतना परसेंट, सेवन इतना परसेंट। तो ये हमारा सी एम वाई के में वर्क कैसे होता है ये आप बात समझ गए होंगे। दूसरा दोस्तों एक हेक्सा कोड होते हैं। ये जब हम वेबसाइट के ऊपर वर्क करते हैं, सोशल मीडिया पे वर्क करते हैं, तो कुछ हेक्सा कोड्स, हेक्सा कलर्स होते हैं जो RGB के से ही रिलेटेड होते हैं। तो ये वर्क भी RGB पे ही करेंगे, इसलिए अभी ये हाईलाइट नहीं हो रहा। जैसे ही मैं यहाँ पर RGB colour mode select करता हूँ, ये देखिए मेरा यहाँ पर ये हाईलाइटेड हो गया है। तो हम नेट से कुछ हेक्सा कोड मिल सकते हैं हमारे को इंटरनेट से निकाल करके, कुछ जो कलर हमें पसंद हो, और वहाँ से फिर उसको कॉपी करके उसके हेक्सा कोड को यहाँ पे प्लेस करेंगे तो हमें सेम कलर यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा। तो इतना आप समझ गए होंगे आज के टाइम पे। अब आते हैं दूसरा, यहाँ पर ये देखिए इस पर क्लिक करते हैं। अब इस पर क्लिक करने पे यहाँ पे ये कुछ एक कलर व्हील आ गया है। इस कलर व्हील में दोस्तों ये कलर थ्योरी जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो कलर व्हील थोड़ा सा उसमें मैं समझाऊंगा, क्योंकि कलर व्हील पे हमें जो कलर मिलते हैं उस पर हमें और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के भी कलर मिलते हैं कलर व्हील पे, जो कि हमारे को डिज़ाइन बनाने टाइम पे काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं कि एक कलर के साथ कितने कितने और मैचिंग कलर कॉम्बिनेशन जा सकते हैं जो सही लगेंगे उस कलर के साथ। तो कलर व्हील हमारे को उसमें हेल्प करता है थोड़ी सी। तो ये देखिए बाय डिफ़ॉल्ट कलर यहाँ पे ये इस टाइम पे ये सिलेक्ट हुआ पड़ा है ग्रीन। तो इस ग्रीन से पेंटागन कलर व्हील पे अगर हम पेंटागन के उसमें देखते हैं तो ये इससे जो रिलेटेड कॉम्बिनेशन कलर बनाता है उसने एक ये बनाया हुआ है डीप येलो टाइप का, एक रेड के टोन में है, दूसरा पर्पल है और तीसरा ब्लू की टोन में जा रहा है। तो ये पांच कलर इसने ग्रीन के साथ हमें कॉम्प्लीमेंट्री कह सकते हैं आप इसे दे दिए हैं, जो इसके साथ अच्छे से मैच हो सकते हैं। जब ग्रीन कलर आप कहीं यूज़ करोगे उसके बाद और कलर आपको यूज़ करने हैं तो ये मैचिंग कलर उसने आपको दे दिए। इसके अंदर और वेरिएशन चाहिए तो आप यहाँ पे कूलर यानी कूल कलर्स आपको चाहिए तो इसने आपको कूल कलर्स के भी वेरिएशन यहाँ पे दे दिए। सेम वार्मर चाहिए तो वार्मर भी आपको इसने यहाँ पे दे दिए। तो मेन कलर हमारा यही है। अगर मैं इसको जैसे देखिए इधर लाता हूँ तो इसने फिर उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे वेरिएशन हमारे को दे दिए। तो ये आप चेक कर सकते हैं, बहुत बेनिफिशियल रहता है कई बार काम करते समय कि आपको बार बार कलर सेलेक्ट करना पड़ता, ढूंढना पड़ता है, आप सोच रहे हैं मज़ा नहीं आ रहा, ढूंढना नहीं पड़ता, तो आपको यहाँ पे बने बनाए कलर्स कुछ सिस्टम ने बता दिया कि हाँ भाई आप इस कलर के साथ ये वाले कलर यूज़ कर सकते हो।
तो ये बेनिफिट रहता है आपको कलर ढूंढना बनाने से ईजी। तो इसी के अंदर और आप इसको भी पकड़ के व्हील को ऊपर नीचे भी थोड़ा सा कर सकते हैं, पर ये पर्टिकुलर एक एंगल पे जाएगा, ज़्यादा चेंज नहीं हो पाएगा ये। सेम इसी तरह से कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट कलर में दोस्तों ये होता है कि ये अगर हमारा मेन कलर ये है, ह्यू हमारा अगर ये है, तो उस ह्यू के साथ उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर उसने ग्रीन के साथ रेड दे दिया है। अगर मैं इस व्हील को घुमा के रेड की तरफ लाऊंगा तो देखिए रेड का कॉम्प्लीमेंट्री ग्रीन, ग्रीन का कॉम्प्लीमेंट्री ऑटोमेटिक रेड हो गया। तो एक कॉम्प्लीमेंट्री कलर हमें साथ में मिल जाते हैं। इसी तरह से ट्राइंगल कलर व्हील पे ट्राइंगल का देखते हैं तो ये देखिए हमें कॉम्प्लीमेंट्री कलर साथ में और भी मिल रहे हैं। मेन कलर ये है, इसके साथ जो हमारे को कॉम्बिनेशन कलर मिले वो ये थे। तो आप इसको ट्राई हिट एंड ट्राई कर सकते हैं डिज़ाइन वाले टाइम पे। बहुत कम लोग इसका यूज़ करते हैं, आप अभी से प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा थोड़ा सा। और यहाँ पे दोस्तों तीसरा ये देखिए, ये है हमारे पैंटोन शेड्स। अब पैंटोन शेड्स और सी एम वाई के RGB में फ़र्क ये है कि RGB कलर्स मिक्सिंग करके बनते हैं। हमारे पास तीन ही कलर मोड होते हैं RGB में, और सी एम वाई के हमारे पास चार कलर मोड होते हैं। उनको आपस में जितना मर्जी परसेंटेज ऊपर नीचे रेशो करो, हमें कलर डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन मिल जाते हैं। लेकिन पैंटोन के अंदर ऑलरेडी कलर्स प्री डिफाइंड होते हैं, ये आप अपनी तरफ से कुछ कलर नहीं बना सकते हो। क्या आप सोचोगे मैं कुछ नया टाइप का पैंटोन बनाऊँ, आप नहीं बना सकते हो। वो पैंटोन कंपनी जो है वही बनाएगी कलर शेड। तो आपको यहाँ पे प्री डिफाइंड पैंटोन कंपनी ने कलर बना के दे दी हैं। आप ये कोई सा भी कलर यूज़ करोगे तो आपको इस कंडीशन में प्रिंटर को बताना पड़ेगा कि हाँ भाई मैंने अपने जॉब के अंदर, अगर मान लीजिए आपने अपने एक डिज़ाइन के अंदर मान लीजिए ये कलर है मेरा और ये मेरी परसेंट रेशो मैं लेता हूँ इसको यहाँ से, मान लीजिए ये कलर लिया मैंने। अब इस कलर के अंदर देखिए सियान फोर्टी है, सिक्सटी है, हंड्रेड येलो है, थर्टी वन है और मैंने इसको करा ओके। तो ये कलर तो फोर कलर में माना जाएगा कि फोर कलर जॉब है। इसके लिए मुझे प्रिंटर को डिटेल देने की जरूरत नहीं है कलर की कौन सा कलर है, उसने बस अब उसकी फिल्में निकालनी है या प्लेटें निकालेगा और सीधा प्रिंट करेगा, ऑटोमेटिक ये कलर छप जाएगा। लेकिन अगर मैं इस वाले पोर्शन में अपनी पसंद का कोई पेंटो कलर डालता हूँ, जैसे ये डाल दिया मैंने, तो अब मुझे प्रिंटर को इस टाइम पे ये तो प्रिंटर के लिए बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन इस वाले कलर के लिए मुझे प्रिंटर को बताना पड़ेगा, स्पेशली मेंशन करना पड़ेगा कि हाँ भाई मैंने इस डिज़ाइन में पैंटोन कलर यूज़ करा है, इस वाले पोर्शन पे यूज़ करा है और ये इसका पैंटोन नंबर है। मुझे नंबर भी साथ में देना पड़ेगा, नहीं तो वो कलर ये छाप ही नहीं पाएगा, क्योंकि उसको मार्केट में जाना होगा, ये पैंटोन नंबर उसको बताना पड़ेगा, वो परचेस करेगा तो सेम कलर का उसको वहाँ से पैंटोन कलर मिलेगा। इसलिए फोर कलर जॉब और स्पेशल कलर जॉब में डिफरेंस होता है। फोर कलर जॉब आप कभी भी स्पेशल कलर जॉब को फोर कलर से प्रिंट नहीं कर सकते हो। आप आसपास कलर मैच कर लोगे, लेकिन कभी भी स्पेशल कलर छुपाने के लिए आपको पैंटोन कलर की तरफ ही जाना पड़ेगा। तो ये पैंटोन के रिगार्डिंग दोस्तों अभी इतनी सी ही डिटेल थी। अब वापस हम इस पर आते हैं। तो फिलहाल हम देखते हैं आउटलाइन की क्लास।
आउटलाइन में देखते हैं दोस्तों, अब ये सेम चीज़ जो मैंने अभी आपको Uniform fill के अंदर बताई है वही सेम चीज़ आप आउटलाइन के अंदर भी करेंगे। यहाँ पे परसेंटेज चेंज करनी हो चेंज करो, मोड यहाँ से कलर मोड आप चेंज कर सकते हो। मिक्सर में वो सेम चीज़ वापस वहीं पे आ गई, पैलेट में पैंटोन शेड वापस वहीं से फिर से आ गए। बस फ़र्क है कि आउटलाइन में होगा और दूसरे में ये Uniform fill होगा, यानी कि किसी शेप के अंदर फिल होगा। देखिए कुछ इस आज जो मैंने आपको बताया उसके अंदर थोड़े बहुत कुछ चीज़ें मैंने छोड़ी हैं ताकि वो अभी बताने वाली ज़रूरत नहीं है। जब आगे क्लासेस चलेंगी तो उसके अंदर आपको वो डिटेल वाइज में बताऊंगा, क्योंकि वो किसी और ऑब्जेक्ट के शेप के साथ वर्क करते टाइम पे हमारे को यूज़ होंगी। इसके अंदर एक कमांड है नीचे ओवर प्रिंट फिल की, तो ओवर प्रिंट फिल का यूज़ किस तरह से करना है वो अलग प्रिंटिंग की टेक्निक है थोड़ी सी, इसलिए उसका मैं इसके अंदर यूज़ नहीं बता रहा हूँ आपको। तो फिलहाल आप इसे पे ध्यान दें, नेक्स्ट क्लासेस थोड़ी अच्छे से होंगी। और तो दोस्तों आज की क्लास आपको किस टाइप से लगी, कैसी लगी, मुझे ज़रूर बताएं। समझ में नहीं आ रहा है या कुछ चीज़ की प्रॉब्लम है तो मुझको यार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं। और वीडियो अगर पसंद आता है तो उसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें ताकि मेरी आपको आने वाली वीडियोस का पता चलता रहे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही था। Thank you so much, have a nice day, bye.